वेलकम बैग, इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे, Why Carbon Mono Oxide is Poisonous देखो Carbon Mono Oxide highly poisonous और बहुत dangerous है देखो dangerous इसलिए हो जाता है कि रूम में Carbon Mono Oxide filled है या नहीं है आपको पता भी नहीं चलेगा बहुत बार ऐसा होता है कि लोग माइन्स में जाते है या ड्रेन में लोग उतरते हैं ना ड्रेन साफ करने के लिए तो कितनी बार क्या होता है कि कार्बन मोनो आक्साइड पहले से अकुमिलेट हो जाता है और जब लोग वहाँ जाते है तो पता भी नहीं चलता है उनको कि carbon monoxide accumulate हो गया है क्यों नहीं पता चला? क्योंकि carbon monoxide का smell नहीं होता है carbon monoxide has no smell तो अगर ये room है, room में CO पुरा भर गया और आप यहाँ पर या कोई चला गया? कोई smell नहीं है ये carbon monoxide अब ये breathe in करेगा breathe in करने से क्या होगा? ये आपके carbon monoxide आपके blood में चला जाएगा और blood में चला गया small amount में, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा amount, small amount में जब चला जाने से person जो होगा, वो बिहोश हो जाएगा, unconscious हो जाएगा वो वहीं पे बिहोश हो जाएगा अब देखो problem क्या? वो help के लिए आवाज भी नहीं लगा सकता है वहीं बिहोश रहेगा, और काफी देर तक इस environment में रहेगा ना, carbon monoxide के environment में तो उसका जो brain है वो dead हो जाएगा अब है, ऐसा होता क्यों है? ब्लड में अपना हीमोग्लोबीन होता है इस हीमोग्लोबीन का काम होता है, oxygen से bond करता है O2 से bond करेगा यह हीमोग्लोबीन और oxygen को हर जगा ले जाएगा brain में भी oxygen को जाके deliver करके आता है बट अगर आप carbon monoxide breathe करते हैं देखो यहाँ पर carbon monoxide है तो O2 भी होगा मैं यह नहीं बोलना हूँ कि O2 नहीं होगा सब कुछ है अब carbon monoxide भी आया और O2 भी आया तो कौन-कौन खड़ा है हीमोग्लोबीन है यहाँ पर और साथ में कौन है O2 है और carbon monoxide है अब पता क्या होगा carbon monoxide has more affinity for hemoglobin compare to O2 O2 bind ही नहीं करेगा हीमोग्लोबीन से carbon monoxide will bind with hemoglobin oxygen है आप room में oxygen है हर तरफ oxygen है blood में भी oxygen है बट carbon monoxide has more affinity for hemoglobin यह bind कर जाएगा इसको जगा भी नहीं मिलेगा बाइंड करने का अब क्या हुआ ब्रेन में oxygen जाना बंद हो गया ब्रेन जो है धीरे धीरे unconscious हो जाएगा और बहुत देर तक अगर आप वहीं रह जाएगे तो ब्रेन जो है वो डट हो जाते है आप ब्रेन कर लेते हैं उसे ले लेते हैं अंदर पर आपको पता भी नहीं चलता है क्यों? कोई smell नहीं है और कोई unconscious वगरा जब तक आप हो जाते है उसके बाद क्या होगा? इसलिए जब कहीं fire लगता है ना building वगरा में तो बहुत कम लोग जलने से मरते है होता क्या है कि जब fire लगता है तो वहां carbon monoxide का build up होता है carbon monoxide उस area में आसपास जमा हो जाते आदमी जो भागने के कोशिश करता है वो बेहोश हो जाता है because of carbon monoxide और वो भाग नहीं पाता है उसके बाद वो जल जाता है या अगर जलता भी नहीं है तो because of excess intake of carbon monoxide the person dies ठीक है तो यह ध्यान रखना है और यह भी ध्यान रखना है कि एक close room के अंदर माल लेते हैं यह अगर हम लोग है इस close room के अंदर कोई भी fire कोई भी fire आपको नहीं जलाना है कभी नहीं क्यों? जब आप जाग रहे है तो तो oxygen है room में sufficient oxygen है तो क्या बन रहा है? carbon dioxide बन रहा है बट जैसे जैसे यह oxygen consume होता जाएगा तो फिर हम लोग को पता है न in limited supply of oxygen carbon monoxide बनेगा यह बनना बंद हो जाएगा जब आप सो जाएगे तो carbon monoxide बनेगा अज आप सोते हुए carbon monoxide intake करेंगे बेहोश हो जाएगे फिर brain dead हो जाएगा तो यह ध्यान रखिएगा ठीक है? अब दूसरा सावा वाई carbon monoxide binds with hemoglobin उसका बहुत सिंपल सा लॉजिक है carbon monoxide हम लोग अभी पढ़े थे carbon monoxide का structure यह होता है this is plus, this is minus, this has got lone pair because of this lone pair carbon binds with hemoglobin because of this lone pair carbon act as a ligand carbon act as a ligand and binds with hemoglobin as a result oxygen do not bind with hemoglobin and oxygen is not transported ठीक है thank you